बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, असलाम अलेकुम, वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल, फूदिंग ब्लॉगिंग, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं, बारी कंगी पे धागा लगाने का तरीका, हमारे सरों पे, हमारे बच्चों के सरों पे, mostly ऐसा होता है कि गर्मी की व बच्चों के सरों पे जूएं पढ़ जाती हैं, इक दूसरे बच्चों से जूएं शिफ्ट होती हैं और फिर बच्चे घर पे ले आते हैं, और इन जूओं का खाक्मा करने के लिए हमारे पास सबसे देशी टोटका है, यह जो भरीकंगी होती है, और बहुत पुराना यह जाजमी होती है, और इसको यूजकी त 지ogn시,' ऑ हमारे सर से ईहें लिखे हैं और लूख के अंडे हैं, विहाँ फिर गुक्र० आओे ने जाएंगे और उसके टोड़र यूजके शना होते हैं, जैसे यह ज्यादा टाइम नहीं तो सिर्फ gjौंस मिनिट हम घर यह जाइए ह अपने सेषर फेडर है । जुट निकल की जाती है जब हम डेली बेस पे इस करें का रिया तो हमारे सरव हो गरेकशियों भाइज उखाती है तो यहाँ पर मेने ले लिया है धागा। धागा थो गलब की घृती है। ज्यादा भी लेना है और इसको डबल लेना है धागे को ताकि जब हम गंगी को बांग रहे हो तो हमें दरमयान में धागा ना खतम होजे और धागा टूप मतलब के खतम होने की वज़ा से कोई मुश्किल भी ना आए तो यह मैंने डबल धागा जो है वो ले लिया है और अब हम इसको किस तरह से अप्लाई करेंगे इसको इस तरह से अप्लाई करेंगे सबसे पहले यहां पे इस तरह हम इसको डालेंगे डालके फिर यहां के जो हम यहां से इस तरह से थोड़े से बर डालेंगे और अब हम इसको स्टार्ट करेंगे स्टार्ट करने के लिए इस तरह हमने कर ला ए और तीन तीन दाने लेने हैं तीन तो ज्यादा दानी नहीं लेने इसके जो तीन दन दाने हैं ना इस तरह हम जिक्जक रोज करेंगी इसका यानि के हर तीसरे दाने पे हम इसको इस तरह से बांद लेंगे बांदेंगे नहीं इस तरह से गुजार देंगे और और जो धांगे ने इसको थोड़ा चाहिए हमने टाइट रखेंगे तो हमारा ये जो इसमें लीखें और जूएं भी ज्यादा फच्छी दी अपोजिट का कलर मैंने इसलिए इसलेक्ट किया है ताके आपको समझने में थोड़ी असानी हो आप ये इसको पीछे से भी देख सकते हैं पीछे से इस तरह हो रहा है और आगे से ये इस तरह से है ठीक है और इसी तरह मैं इसको सारी को बना के तो फिर आप इसको दिखाते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि पूरा जो पूरी बारी कंगी के धंदानों पर मैंने इस तरह से धागे को जिक्जक क्रोज कर लगा लिये और अब यह जो इसका लास्ट है ना इसको अब हम रिपीट करेंगे और रिपीट करके जो हिस्से रह गए ना इसको कवर करेंगे थोड़ा सा यह महनत तरह काम है लेकिन अगर हम इसको कर लेंगे तो इससे हमारा ही फाइदा है इसको जड़ा खीन्स के हमने इसको बनाना है बिल्कुल लूज लूज हमने इसको बिल्कुल भी नहीं बनाना इस तरह से खीन्स के हम इसे बनाएंगे धागा जो है वो हमारा मजबूत होना चाहिए यह ना हो कि जब हम इसको बना रहे हैं और यह मतलब कि जब हम इसको खीन्स रहे हैं तो इसका धागा जो है वो डूट जाए फिर यह थोड़ा सा मुश्किल होगी परिशानी होगी और हमें यह काम दुपारा से करना पड़ेगा तो यहापी अब तकरीब थागा जो है वो कूरा होगी है माशाला और इतनी प्यारी कंगी जो है ना वो टाइट हो गई है अब यहां से हम इसको बांदेंगे और आप यह देख सकते हैं कि कितना प्यारा जो है ना यहाँ पर इसके टाइट होगी है अच्छे से और टाइट होने के बाद अब यह जो दंदाने इसके जाएंगे और इजीली मतलब कि सर की सफाई हो जाएगे तो उमीद करती हूँ कि आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और बहुत इन्फॉर्मेटिव होगी आपके लिए ये वीडियो तो जो लोग मेरे चैनल पर न्यूँ है काइनली वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर नए वीडियो का मोटिफिकेशन एजीली अवेलबल हो सकते इसके साथ ही मुझे दीजे इजाजत दौण में याद रखिएगा अपने धेर कुर सानक यार लखिएगा इजागे लामाफ खोसे